हेलो एवरिवान बलकाम बैक टू मैं चैनल तो गाइस आज मैं आप लोगों के साथ छोटा सा वीडियो शेयर कर रही हूँ अपने घर का पूरा हाउस टूर व्लोग आप लोगों के साथ शेयर करूंगी इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन द एंट्री गेट है तो गाइस इसके लेफ्ट हैंड पे है हमारी बैटक इसको हॉल भी बोलते हैं और ज्यादा तर इसमें गैस्ट वगरा ही आते हैं तो इसको हम बैटक ही बोलते हैं और यह है पोर्च बहुत बड़ा पोर्च है जिसमें आप काड़ी वाड़ी वाइक वग रख सकते हो और इसको जो मेहन गैट है इसको अपने कवर करके रखा है क्योंकि इसमें दूल मिल्टी अंदर आती थी तो इस वज़े से कुछ इस तरीके से दिख रहा है मैंने पूरा कैमरा आपको गुमा के देखाया है और बैटक में क्या जादा कुछ तला नहीं है सिर्फ स सिंगल बैट डाला हुआ है जिससे कभी कोई आता है तो वह आराम कर लेता है तो इस वज़े से ऊपर थोड़ा बहुत इसमें लाइटिंग का भी काम हो रहा है तो हॉल के जस्ट पगल से लेटिंग बात्रूम दोनों ही बने हुए हैं तो यह है छोटा सा वात्रूम लेकिन मैं इसको इसमें अंधेरा इसलिए क्योंकि इसके बल्व को पतानी क्या हो गया है तो इस वैसे जल नहीं रहा है तो बस यह इस तरीके से दिखता है और इस तरीके से मतलब इस पेस दिया हुआ है यहाँ पे भी इसके जश्ट उपर जाल लगा हुआ है जिससे हवा वगरा आती रहती है और यह मैं डोर है अंदर के लिए मतलब यहाँ पे गैस लाइन भी ज तो यह जो है मेरा रूम है जो मैं आपको दिखा रही हूँ. यह वाला रूम है मेरे दिवरानी का रूम है तो मैं सबसे पहले आपको अपना रूम दिखा देती हूँ. simple है जादा कुछ decor वगर नहीं करके रख़ा है क्योंकि अभीनाय मकान है तो इस बज़े से तो यह मेरा bed है और इसके इसी bed में ही यह थोड़ा सा जोटा रूम है क्योंकि इसमें एक छोटा एक बड़ा रूम है तो ये छोटा है थोड़ा सा और जो मैं अभी दिखाऊंगे आपको वो बहुत बड़ा है तो ये कुछ इस तरीके से दिखता है मेरे एसी लगई हुई है और ये गेट जो था पहले ओपन था लेकिन अभी मैंने इसमें ये गेट लगवा लिया है क्योंकि ओपन वो अच्छा नहीं लगता था सर्दियों में क्या है ना हवा बहुत आती थी इस तरीके से अगर ये पोर्च दिया हुआ है इसमें वह ऊपर जाल दिया हुआ है जिससे क्या होता है ना एसी का पाईप बगएर है इसमें से कनेक्ट है जिससे यहां पर पानी बानी जो है गिरता रह ejercitt है बाद में इसको साफ कर देते है और यह मेरा कबाड रखा हुआ है उसी के उपर पच्चों के किछ खिलोने रखे है मैंने और इस तरीके से कुछ यह दिखता है तो चलिए आपको next दिखाते हैं तो यह आप इसको dining area बोल सकते हो पर हमने dining table नहीं रखा है तो यहाँ पर दो fridge रखी हुए उपर भी lighting हो रखी है यहाँ पर बहुत अच्छा लगता है खाना वाना खाने के लिए kitchen के जश्ट kitchen को निकलते ही है यह तो इसको आप dining area ही बोल सकते हो और यह kitchen छोटी सी है लेकिन बहुत अच्छी है kitchen है और इसमें सारा जो तरीके से सब कुछ जमाके रखा भी सब कुछ proper नहीं है क्योंकि अभ बस दो fridge रखके हुए है और यह बड़ा room master room आप इसको बोल सकते हैं तो इसको मैं देखा देती हूं आपको इसमें भी bed डला हुआ है इसमें मेरी मुझसे जो छोटी देवरानी है वो रहती है तो उसका यह room है और उसकी वी AC लगी हुई है उपर भी light इसमें भी उपर lighting हो और यह कुछ इस तरीके से दिखता है यह बहुत बड़ा है और काफी space है इसमें उसका dressing रखा हुआ है table रखी हुई है और इस तरीके से यह कुछ दिखता है इसके में तो एक window दी हुई है इसमें जो की मेरी ventilation की side में खुलती है तो इसमें से अच्छी कासी हवा जो है वो आ अच्छा लगाए तो subscribe कर देना वैल icon भी दबा देना और जिससे मेरी हर एक वीडियो की notification सबसे पहले आप तक पहुंच सके तो चलिए guys मिलते हैं अच्छे से वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाए